दोस्तो इस फल का पेड़ करेगा इन लाइलाज बिमारियों का इलाज बस साफधाने से करें इस्तेमाल बारत देश बहुत ही विवित्तम से भरा हुआ देश है यह तुम सबी जानते है पर यह सिर्फ लोगों, धर्मों, जाती और भाशाओं में इसी में तो नहीं है बाहर के कोई भी देश तरीके तक नहीं जानते हमारे देश में किसी भी बिमारी का इलाज करना हो तो चार तरीके अपनाए जाती है जो कि जिस से की इलाज होता है दोस्तो पहला है होम पहती, दूसरा है एलो पहती, तीसरा एक्टी प्रेशर पदती और चोथा आहिरुवेदिक पदती भार्व से जादा और पूरे देश में अपना भॉल बाला करने वाली पदती है आहिरुवेद जो कि पेड़ पोधों और पत्यों के जरी इलाज करता है आज हम भी किसी ऐसे पेड़ पोधे के बारे बात करने जा रहे है जो कि आपकी कई बिमारे का इलाज करता है आपको जानकर हैरानी होगी कि आज हम जिस पेड़ के बारे में बात कर रहे हैं उसके फल से लेकर उस पेड़ से निकाला गया पदार तक हमारे रोगों का इलाज करता है कैसे और क्या है वे आये जानते हैं दोस्तों अंजीर यह नाम आप सभी ने सुना होगा और खाया भी होगा पर क्या आपको पता है कि हमारे कितने काम आने वाला फल है अंजीर को ड्राय फूट में सब ने खाया होगा पर यह सब मीठा सा ड्राय फूट नहीं है कई वीमारियों का दुश्मन भी है आईए जानते हैं अंजीर के सेवन से होने वाले फाइदों के बारे में दोस्तों इसका सेवन करने से खून की कमी दूर हो जाती है इसको रात में पारे में भिगो कर सुगए सेवन करने से खून की कमी बहुत जल्दे दूर होती है यह पाचन को ठीक करता है यदि किसी को पाचन से जुड़ी परशानी है और उसको अपच की या पाचन दंतर कमजोर होने की परशानी है तो अंजीर का सेवन करने से वैं ठीक हो जाती है किसी को यदि दमे की परशानी हो या बहुत ही ज़्यादा कफ परशान कर रहा हो तो उसको अंजीर का सेवन करना चाहिए या उसके लिए बहुत ही लाब कारी है यदि किसी को मुह में छाले और बार और प्यास लगने की परशानी हो तो अंजीर का सेवन करने से वह परशानी दूर हो जाती है तो अचा के रोग या मुहसे की परशानी होने पर अंजीर के पेर से निकला हुआ दूद लगाने से वह परशानी दूर हो जाती है शाहरेली के दुरबलता हो या किसी भी तरह का प्रदर अंजीर का सिर्म करने से वह परशानी बिल्कुली दूर हो जाती है दोस्तों तो यह थी अंजीर के बारे में जानकारी उमीद है आपके जानकारी अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेर जुरूर करना ताकि वो भी इसका फाइदा उठा सके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दक जानकारीय लेकर आते रहेंगे जुड़े रही और मेडिय अपटेर्स के साथ नमशकार धन्यवाद